नमस्कार साथियों, आप सभी लोगों ने देखा होगा कि अभी तक हम लोग UPSC के बारे में बहुत सारी जानकारी देख चुके हैं और ये सभी क्लासें आपकी इतनी, मतलब आप सोचिए विस्तार में हम लोगों ने बात की हुई है कि मुझे नहीं लगता है कि आपके दिमाग में कोई क्वेश्चंस हो UPSC से रिलेटिव और उसका आंसर आपको इन क्लासों में ना मिले। सबसे पहले हम लोगों ने देखा है इसका ऐतिहासिक बैकग्राउंड देखा, फिर आपने देखा होगा कि हम लोगों ने जो संघ लोक सेवा आयोग है, जो संस्था है, उसके बारे में बड़े विस्तार से बात की हुई है। फिर आपने देखा कि हम लोगों ने पैटर्न के बारे में देखा कि इसका पैटर्न कैसा होता है, कितने क्वेश्चंस पेपर होते हैं, इस तरह के जितने भी आपके दिमाग में क्वेश्चंस आते रहते हैं उन सब के जवाब मुझे लगता है इसमें मिल जाएगा। उसके बाद आपने देखा है कि हम लोगों ने बात की हुई है आपकी प्रीलिम्स के बारे में, यानी कि जिसे आप लोग प्रारंभिक परीक्षा करते हैं। आप जानते हैं कि ये स्टेज पहला रहता है आपका। और उसके बाद आपने देखा है कि जब आप लोग प्रारंभिक परीक्षा पास कर लेते हैं तो आप पहुंचते हैं लिखित परीक्षा में, मुख्य परीक्षा में। उसमें आप देखते हैं कि सबसे पहला आपका पेपर होता है निबंध का, और पहले दिन आप देखते हैं कि एक ही पेपर होता है आपका, वो होता है ऐसे, यानी कि निबंध। मान लीजिए कि आप लोग देखिए कि एक तारीख को आपका, मान लीजिए कि आपने प्रीलिम्स निकाल लिया है, तो आप लोग पहुंचेंगे मुख्य परीक्षा में। और मुख्य परीक्षा में मान लीजिए कि आपका एक तारीख से एक जून से पेपर है, या आप लोग एक सितंबर ले लीजिए, एक सितंबर को आपका क्या होगा, निबंध का पेपर हो जाएगा। इसके बारे में, निबंध के बारे में क्या जानकारी आपको चाहिए, आपके दिमाग में इससे रिलेटिव कितने क्वेश्चंस रहते हैं, आप लोग उस क्लास को देख लीजिएगा। और ये सभी क्लासें आपकी सिविल सेवा परीक्षा के नाम से जो आपकी सूची बनी हुई है उसी में डली हुई है। आज हम लोग क्या बात करेंगे, जो आपका मान लीजिए कि एक तारीख को सितंबर को आपका निबंध खत्म हो गया, फिर आप देखेंगे दो तारीख आएगी आपकी, और दो तारीख को दो सितंबर को आपका सामान्य अध्ययन पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड आपका होगा दो तारीख को, ठीक है। तो इन दोनों के बारे में हम लोग आज की क्लास में विस्तार से बात करेंगे कि इनके लिए टाइम कितना मिलता है और इनका नंबर कितने नंबर के होते हैं। और याद रखिए, फाइनल मेरिट लिस्ट जो बनती है, इनके पेपर आपके जुड़ते हैं, उसी के आधार पर आपकी मेरिट लिस्ट बनती है, तो आप लोगों को ध्यान देना होगा। तो इसमें आप बात करिए कि आप देखेंगे कि जैसे एक दिन आप लोगों ने निबंध का पेपर दे लिया, फिर अगले दिन आप लोग क्या करेंगे कि प्रश्न पत्र सेकंड रहेगा और जिसमें आप देखेंगे पेपर सामान्य अध्ययन पेपर फर्स्ट। इसके बारे में आपको मालूम होना चाहिए कि आप सभी जानते हैं कि तीन घंटे का रहता है। कितना? तीन घंटे का आपको समय मिलता है। और तीन कितने नंबर का होता है? दो सौ पचास नंबर का होता है। दो सौ पचास नंबर का होता है। इसके पुराने क्वेश्चंस पेपर आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा मुख्य परीक्षा के भी, और आराम से बैठ कर आप लोग देखते रहिएगा। और आप लोग अगर इसकी बुक्स खरीद लें तो मुझे लगता है कि बेहतर रहेगा, आपके पास रहेगा तो कम से कम। तो आपको बता दूं कि इसमें क्वेश्चंस के बारे में अगर आपसे बात करूं तो बीस क्वेश्चंस रहते हैं और आप देखेंगे दोनों भाषाओं में आप लोगों को देखने को मिलेंगे और सभी क्वेश्चंस के आंसर आपको बीस के ही देना जरूरी है। अब आपको नहीं आते हैं तो ये अलग बात हो जाती है। और याद रखिए जो बीस टोटल संख्या में आपके क्वेश्चंस रहेंगे, एक से लेकर दस जो क्वेश्चंस रहेंगे, एक से लेकर दस तक, इन सभी के आंसर आपको डेढ़ सौ शब्द के आसपास लिखना होगा। और जो आपके ग्यारह से लेकर बीस तक क्वेश्चंस नंबर ग्यारह से लेकर बीस तक रहेगा, इसमें आपको दो सौ पचास यानी कि ढाई सौ शब्दों में आपको आंसर लिखना होगा, ढाई सौ शब्द के आसपास। ये आप लोग ध्यान रखिएगा। और अब बात कर लेते हैं कि इसमें आखिर पाठ्यक्रम इसका क्या क्या है, सिलेबस क्या क्या है। जीएस फर्स्ट पेपर का सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र पहला, तो इसमें आप देखिए भारतीय विरासत एवं संस्कृति, आर्ट एंड कल्चर, विश्व का इतिहास, भूगोल और समाज, इन्हीं से आपके क्वेश्चंस पूछे जाएंगे पहले पेपर में। सामान्य अध्ययन या जनरल स्टडीज पेपर फर्स्ट की बात कर रहे हैं, इसे विस्तार से भी आप लोग देख सकते हैं। तो भारतीय संस्कृति में प्राचीन काल से लेकर आधुनिक काल तक के कला की रूप, साहित्य हो, वास्तुकला हो के मुख्य पहलू शामिल होंगे। इन्हें आप लोगों को पढ़ना होगा। अठारहवीं सदी के लगभग मध्य से लेकर वर्तमान समय तक का आधुनिक भारतीय इतिहास, महत्वपूर्ण घटनाएं, व्यक्तित्व और विषय, इसके बारे में भी आपको पढ़ना होगा। और याद रखिए अगर आप लोग तैयारी शुरू कर रहे हैं तो आप लोग NCERT पढ़ना शुरू कर दीजिए। कम से कम दो से तीन बार आप लोग NCERT पढ़ जरूर लीजिए। फिर आपको इसी में पढ़ना है स्वतंत्रता संग्राम और इसके विभिन्न चरण और देश के विभिन्न भागों से इसमें अपना योगदान देने वाले महत्वपूर्ण व्यक्तित्व और उनका योगदान। फिर आप देखेंगे स्वतंत्रता के पश्चात देश के अंदर एकीकरण और पुनर्गठन के बारे में पढ़ना होगा।
उसके बाद आप देखेंगे कि विश्व के इतिहास में 18वीं सदी और तथा बाद की घटनाओं और औद्योगिक क्रांति, विश्व युद्ध, राष्ट्रीय सीमाओं का पुनः सीमांकन, उपनिवेशवाद, उपनिवेशवाद की समाप्ति, राजनीतिक दर्शन जैसे साम्यवाद, पूंजीवाद, समाजवाद आदि शामिल होंगे। उनके रूप और समाज पर उनका क्या प्रभाव पड़ा है, इसके बारे में पढ़ना होगा। फिर आप देखेंगे कि भारतीय समाज की मुख्य विशेषताएं और भारत की विविधता, इसके बारे में आपको पहले प्रश्न पत्र के लिए बात कर रहा हूँ, ये पढ़ना होगा। और महिलाओं की भूमिका, महिलाओं के संगठन, जनसंख्या एवं समृद्ध मुद्रे और गरीबी और विकासात्मक विषय, शहरीकरण, उनकी समस्याएं, उनके रक्षोपाय, इन सब के बारे में आपको पढ़ना है। फिर आप देखिए कि पहले प्रश्न पत्र के लिए ही आपको भारतीय समाज पर भूमंडलीकरण का क्या प्रभाव पड़ा है, इस पर बात पढ़ना है और विस्तार से पढ़ना है। सामाजिक सशक्तिकरण, संप्रदायवाद, क्षेत्रवाद, धर्मनिरपेक्षता, इसके बारे में भी पढ़ना होगा प्रश्न पत्र पहले के लिए। विश्व के भौतिक भूगोल की मुख्य विशेषताएं क्या हैं, इसे भी पढ़ना होगा आपको। और विश्व के भर के मुख्य प्राकृतिक संसाधनों का वितरण दक्षिण एशिया, भारतीय उपमहाद्वीप को शामिल करते हुए पढ़ना है। विश्व भारत सहित के विभिन्न भागों में प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्रों के उद्योगों को स्थापित करने के लिए जिम्मेदार कारकों के बारे में आपको पढ़ना है। और पहले प्रश्न पत्र के लिए आपको भूकंप, सुनामी, ज्वालामुखी, हलचल, चक्रवात आदि जैसी महत्वपूर्ण भूभौतिकीय घटनाओं, भौगोलिक विशेषताओं, उनके स्थान, अति महत्वपूर्ण भौगोलिक विशेषताओं, जल स्रोत, हिमावरण सहित और वनस्पति और प्राणी जगत में परिवर्तन और इस प्रकार के परिवर्तनों के बारे में आपको पढ़ना है। तो इतना पढ़ना है आपको सामान्य अध्ययन पेपर फर्स्ट के लिए। समझ में आया आपको? अब आप देखेंगे कि उसी दिन, जिस दिन आपका सामान्य अध्ययन पेपर फर्स्ट होगा, उसी दिन आपका सामान्य अध्ययन पेपर सेकंड होगा। और क्रम से आप देखेंगे तो ये तीसरा पेपर रहेगा आपका निबंध को मिलाकर। इसे आप लोग सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र सेकंड ही कहते हैं। और इसमें भी आप देखेंगे कि आपके पास टाइमिंग तीन घंटे रहेगा आपके पास। और ये भी कितने नंबर का रहेगा? 250 नंबर का, 250 नंबर का रहेगा, 250 नंबर का रहेगा। और इसमें अगर आपको बता दूं कि सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र सेकंड आप लोग कहेंगे इसे, इंग्लिश में आप लोग जनरल स्टडीज पेपर सेकंड कहते हैं। और इसमें भी आप देखेंगे आपके पास 20 क्वेश्चंस रहेंगे और सभी क्वेश्चंस के आपको आंसर देने होंगे।
इसमें आपके पास वैकल्पिक क्वेश्चंस नहीं रहते हैं, ये ध्यान रखिएगा। और आपको बता दूं कि इसमें भी आप देखेंगे कि एक से दस तक जो क्वेश्चंस नंबर होंगे, इसमें आप देखिए कि डेढ़ सौ शब्द में आपको आंसर देना होगा, एक सौ पचास शब्द के लगभग। और ग्यारह से लेकर जो बीस तक क्वेश्चंस रहेंगे उनका आंसर आप लोगों को दो सौ पचास शब्दों में देना होगा। अभी आप लोगों को पाठ्यक्रम बता रहा हूँ, आगे हम लोग क्वेश्चंस बाय क्वेश्चंस देखेंगे पेपर, तो उसमें और अच्छे से आप लोगों को समझ में आएगा। और दूसरे पेपर के भी आप लोग कम से कम पाँच से छः साल पुराने क्वेश्चंस पेपर रख लीजिए अपने पास और आराम से लेटे लेटे मस्त आप लोग देखते रहिएगा, एक एक क्वेश्चंस को पढ़ डालिएगा कि किस तरह के क्वेश्चंस आ रहे हैं आपके। अब बात आती है कि जो सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र सेकंड है, इसके लिए आप लोगों को क्या-क्या पढ़ना है, कौन से कौन से टॉपिक पढ़ना है। तो इसमें सबसे पहले आप देखेंगे इसमें शासन व्यवस्था, संविधान, शासन प्रणाली, सामाजिक न्याय और अंतर्राष्ट्रीय संबंध, इतने टॉपिक आपको पढ़ना है। पेपर किसके लिए? सामान्य अध्ययन पेपर सेकंड के लिए। इसे थोड़ा और विस्तार से आप लोग जान लीजिए। भारतीय संविधान, ऐतिहासिक आधार, विकास, विशेषताएं, संशोधन, महत्वपूर्ण प्रावधान और बुनियादी संरचना। और ये सभी टॉपिक तभी कंप्लीट होंगे, आंसर तभी आप लोग बेहतर लिख पाएंगे जब आप लोग NCERT को कम से कम दो से तीन बार पढ़ लेंगे। आपका बेस मजबूत हो जाएगा, आपके पास आंसर लिखने के लिए काफ़ी फैक्ट रहेंगे। ठीक है, तो समय रहते हुए आप लोग ज़रूर पढ़ लें और स्पेशल बुक्स भी आपको बता देंगे आने वाले समय में, तो आप लोग उन्हें भी पढ़ लीजिए। इसमें आगे पढ़ेंगे आप लोग संघ और राज्यों के कार्य और उत्तरदायित्व, संघीय ढांचे से संबंधित विषय एवं चुनौतियां, स्थानीय स्तर पर शक्तियों और वित्त का हस्तांतरण और उसकी चुनौतियां। प्रश्न पत्र सेकंड के लिए आप लोग पढ़ेंगे विभिन्न घटकों के बीच शक्तियों का पृथक्करण, विवाद निवारण तंत्र और संस्थान। इसी में, इसी पेपर में, दूसरे पेपर में आप लोग सामान्य अध्ययन पेपर सेकंड में पढ़ेंगे आप लोग भारतीय संवैधानिक योजना की अन्य देशों के साथ तुलना। इसी में आप देखेंगे संसद और राज्य विधायिका, संरचना, कार्य, कार्य संचालन, शक्तियां, विशेष अधिकार और इनसे उत्पन्न होने वाले विषय के बारे में पढ़ेंगे। और छठवें में आप देखेंगे कार्यपालिका हो गई, न्यायपालिका हो गई की संरचना, संगठन और कार्य सरकार के मंत्रालय और विभाग, प्रभावक समूह और औपचारिक अनौपचारिक संघ, शासन प्रणाली में उनकी भूमिका। और आप देखिए कि कोचिंग लगाने का यही उद्देश्य रहता है कि एक क्रम से आपकी क्या रहता है कि पाठ्यक्रम आपके पास Study Material उपलब्ध हो जाता है। कोचिंग आप देखते हैं कि किताब आपको एक एक बुकलेट दे देता है सभी सब्जेक्ट की, कि आप लोगों को पेपर सेकंड के लिए आपको संविधान इस बुक से पढ़नी है, अगर आप लोग सेल्फ मतलब बिना कोचिंग की तैयारी करना चाहें तब भी आप लोग कर सकते हैं, लेकिन आप लोगों को ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। आप लोगों को आप लोगों को खुद अपना Study Material इकट्ठा करना होगा। आप लोगों को ये देखना होगा कि ये कहाँ का, किस बुक्स में मिलेंगे, कौन सी बुक्स में आप लोगों को देखना है, और आपको नोट्स वही बनाना पड़ेगा। ठीक है, इसी में आप लोग सेकंड पेपर के लिए आप लोग क्या करेंगे, जनप्रतिनिधित्व अधिनियम की मुख्य विशेषताएं। और फिर आप लोग इसी पेपर के लिए सामान्य अध्ययन पेपर और सेकंड के लिए विभिन्न संवैधानिक पदों पर नियुक्ति, विभिन्न संवैधानिक निकायों की शक्तियां, कार्य और उत्तरदायित्व के बारे में पढ़ेंगे। इसी में आप लोग सांविधिक और विनियामक और विभिन्न तरह के अर्ध न्यायिक निकायों के बारे में पढ़ेंगे। इसी में आप लोग सरकारी नीतियों और विभिन्न क्षेत्रों में विकास के लिए हस्तक्षेप और उनके अभिकल्पन और कार्यान्वयन के कारण उत्पन्न विषयों के बारे में पढ़ेंगे। और इसी में आप देखेंगे कि विकास की प्रक्रिया और विकास उद्योग गैर सरकारी संगठनों, स्वयं सहायता समूहों, विभिन्न समूहों, संघों और दानकर्ताओं, लोक उपकारी संस्थाओं, संस्थागत एवं अन्य पक्षों की भूमिका के बारे में पढ़ेंगे। इसी में आप देखेंगे केंद्र और राज्यों द्वारा जनसंख्या की अति संवेदनशील वर्गों के लिए कल्याणकारी योजनाओं और इन योजना का योजनाओं का कार्य निष्पादन, इन अति संवेदनशील वर्गों की रक्षा बेहतरी के लिए गठित तंत्र, विधि, संस्थान और निकाय के बारे में आप लोग पढ़ेंगे। इसी में आप लोग स्वास्थ्य, शिक्षा, मानव संसाधनों से संबंधित सामाजिक क्षेत्र सेवाओं के विकास और प्रबंधन से संबंधित विषय के बारे में पढ़ेंगे। सामान्य अध्ययन पेपर सेकंड में ही आप लोग गरीबी एवं भुखमरी से संबंधित विषय के बारे में पढ़ेंगे। इसी में आप लोग शासन व्यवस्था, पारदर्शिता, जवाबदेही के महत्वपूर्ण पक्ष, ई गवर्नेंस, अनुपयोग, मॉडल, सफलताएं, सीमाएं, संभावनाएं, नागरिक चार्टर, पारदर्शिता और जवाबदेही, संस्थागत और अन्य उपाय के बारे में पढ़ेंगे। इसी पेपर में आप लोग लोकतंत्र में सिविल सेवाओं की भूमिका के बारे में पढ़ेंगे। और इसमें भारत और उसके पड़ोसियों के संबंध, यानी कि जिसे आप लोग इंटरनेशनल रिलेशन कहते हैं, उनके बारे में पढ़ेंगे। यानी कि हमारे चाइना से किस तरह के संबंध हैं या अमेरिका से हमारे किस तरह के संबंध हैं, इनके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। फिर आप लोग देखेंगे द्विपक्षीय, क्षेत्रीय, वैश्विक समूहों और भारत से संबंधित और अथवा भारत के हितों को प्रभावित करने वाले करार के बारे में पढ़ेंगे। भारत के हितों पर विकसित एवं विकासशील देशों की नीतियों और राजनीति का प्रभाव, प्रवासी भारतीयों की क्या भूमिका है, इन सब के बारे में आप लोग पढ़ेंगे।
फिर आप देखेंगे कि महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय संस्थानों, संस्थाएं, संस्थान, संस्थाएं, मंच और उनकी संरचना, अधिदेश, इन सब के बारे में आप लोग पढ़ेंगे। इस तरह से आप देखेंगे कि पेपर सामान्य अध्ययन पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड का ये आपका पाठ्यक्रम है। इतने टॉपिक आप लोगों को इन दोनों पेपर की तैयारी के लिए कवर करना है, तभी आप लोग आंसर बेहतर लिख पाएंगे। और याद रखिए आपकी दूसरा दिन भी आज कंप्लीट हो जाता है, यानी कि अगला जो पहले दिन आप देखेंगे निबंध हो गया, दूसरे दिन जो आपके पेपर होंगे सामान्य अध्ययन पेपर फर्स्ट और सामान्य अध्ययन पेपर सेकंड खत्म हो जाएंगे। मान लीजिए एक सितंबर को आपको क्या हो गया था, निबंध। दो सितंबर को आपने क्या देखा, जीएस पहला यानी कि सामान्य अध्ययन पहला और सामान्य अध्ययन पेपर सेकंड कवर हो जाता है। अब तीन तारीख को क्या होगा, तीन तारीख को आपका होगा पेपर थ्री और पेपर फोर, यानी जिसे आप लोग क्या कहते हैं, सामान्य अध्ययन पेपर थ्री और सामान्य अध्ययन पेपर फोर, ये आपके दोनों एक ही दिन होंगे, ठीक है। और आप देखेंगे जैसे मान लीजिए कि आपका पेपर थर्ड आपका हो गया कब, सुबह की पाली में नौ से बारह, तो आपका पेपर फोर जो रहेगा वो आपका दो से लेकर पाँच बजे तक रहेगा। और आप देखिए कि हाथ फूल जाते हैं लिखते लिखते। तो चलिए अगली क्लास में हम लोग क्या करेंगे, पेपर थर्ड का क्या पाठ्यक्रम है और भी इसके से रिलेटिव क्या जानकारी है, और पेपर फोर का सामान्य अध्ययन पेपर थर्ड तीसरा और सामान्य अध्ययन पेपर चौथे में क्या पाठ्यक्रम है और क्या इसके बारे में आपके दिमाग में क्वेश्चंस रहते हैं, उनके आंसर देने की हम कोशिश करेंगे। और याद रखिए अभी तक की क्लासों में अगर कहीं भी आपको डाउट होता है और मुझसे कहीं गलती हो जाती है, आपको मालूम है, तो सुधार के आप लोग नीचे भी लिख सकते हैं। और एक काम और कर सकते हैं, अगर आपके दिमाग में कोई क्वेश्चंस है और जिसका आंसर आप लोगों के इन क्लासों में नहीं मिल पा रहा है तो मुझे आप लोग बताइएगा, उसका भी आंसर मैं पूरा मतलब देने की पूरी कोशिश रहेगी। अगर मुझे भी मालूम नहीं है तो मैं उसकी भी व्यवस्था करूंगा, किसी से पूछूंगा फिर बताऊंगा आपको, लेकिन बताऊंगा ज़रूर, ठीक है। तो एंजॉय एंजॉय करिए आप लोग। अगली क्लास में हम लोग मिलते हैं तीसरे पेपर के बारे में और जो सामान्य अध्ययन का पेपर फोर है, इन दोनों को पेपर को विस्तार से हम लोग देखेंगे।